हेलो बच्चों, हाउ आर यू ऑल? कैसे हैं आप? आई होप अभी तक आप अपने चैप्टर्स को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। तो हम लोग कर रहे थे अपनी क्लास सिक्स का साइंस का lesson number three, fibre to fabric. अभी तक हमने इस चैप्टर में पढ़ा कि हमें कई प्रकार के रेशे नेचुरली मिलते हैं और इसके अलावा हमने पढ़ा कि सिंथेटिक फ़ाइबर क्या होता है, किस तरह से बनाया जाता है, और हमने पढ़ा कि हमें कॉटन कहाँ से मिलता है और कैसे मिलता है, या जूट हमें कहाँ से मिलता है और कैसे मिलता है। तो अभी हम आज हम लोग इसका प्रोसेस पढ़ रहे थे कि कैसे हम लोग जो रेशा है, जो नेचुरल रेशे मिलते हैं, उनसे हम लोग कैसे धागा बनाते हैं और धागा बनाने के बाद उससे अब हम आज पढ़ेंगे <laughs> कि ये जो धागा है वो हम लोग बड़ी बड़ी मिल्स में, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में बनाते हैं। अब धागे से कपड़ा कैसे बनाते हैं ये हम आज पढ़ेंगे। चलिए ध्यान से देखते हैं। हमारा पॉइंट है तो, तो हमारा टॉपिक है three point five yarn to fabric, मतलब धागे से कपड़े तक का सफ़र। There are many ways by which the fabrics are made from yarn, मतलब ऐसे बहुत से तरीके हैं जिससे जो कपड़ा है वो धागे से बनाया जाता है। Two main processes are called weaving and knitting. दो प्रोसेसेस हैं, पहला वीविंग मतलब बुनाई करना एंड निटिंग वीविंग मीन्स उसको मशीनों में बुनना एंड निटिंग मीन्स उसको हाथों से बुनना। चलिए जानते हैं वीविंग क्या है। In activity 2, you might have noticed that a fabric is made up of two sets of yarns arranged together. अभी तक आपने एक्टिविटी टू में ये नोटिस किया कि जो आपका कपड़ा होता है वो दो सेट होते हैं धागे के जो इकट्ठे अरेंज किए जाते हैं, मतलब या तो वो सीधे आते हैं धागे और कुछ धागे आड़े आते हैं और उनको इकट्ठे से कस के कपड़ा बनाया जाता है। The process of arranging two sets of yarn together to make a fabric is called weaving. मतलब कि ऐसा प्रोसेस, ऐसा आ, ऐसी प्रक्रिया जिसमें हम धागों के दो हिस्सों को इकट्ठा अरेंज करते हैं उसे हम वीविंग कहते हैं। Let us try to weave some paper strips. अब आप चाहें तो कुछ कागज़ की स्ट्रिप्स, कागज़ की कतरनों को भी इस तरह से ट्राई कीजिए बनाने के लिए। यहाँ आपके पास है activity five. <clears throat> Take two sheets of paper of different colours, मतलब आप दो शीट्स लें, अलग अलग तरीका, दो रंगों के कागज़ के टुकड़े लें जो कि अलग अलग रंग के हों। Cut square pieces of length width length and width equal to thirty centimetre of each sheet. अब इसमें से आप आ, कुछ चौगुने, चौकोर हिस्से काटें जो कि 30 सेंटीमीटर के हों। लेंथ एंड विड्थ, क्योंकि जो स्क्वायर होता है उसकी जो लेंथ होती है, विड्थ उसकी दोनों साइड्स बराबर होती हैं, तो इसलिए 30 सेंटीमीटर साइड का आप एक स्क्वायर काटें दोनों शीट्स में से। Now fold both the sheets into half. अब इसके बाद आप दोनों शीट्स को आधे में बांट लें। On one sheet draw lines as shown in figure 3.12, जैसे कि आपको यहाँ बताया गया है 3.12 में आप उसके एक तरफ पे लाइनें ड्रॉ करें। 3.12 ए में आपको बताया गया है। And on the other side as shown in figure 3.12 B, और दूसरी तरफ आप लाइनें ड्रॉ करें जैसे आपको 3.12 बी में बताया गया है। कट बोथ द शीट्स, आप दोनों शीट्स को काट लें along the dotted lines and then unfold. आप इन दोनों शीट्स को जो लाइनें बनी हैं वहाँ पे काट दें और आपके पास लंबी लंबी कतरनें मिल जाएंगी। Weave the strips one by one through the cuts in the sheet of paper as shown in figure 3.12c। अब जैसे आपको 3.12c में यहाँ दिखाया गया है उस तरह से आप जो आपकी कतरनें हैं उनको एक दूसरे के बीच में एक, एक कतरन उठाएं, एक के नीचे से निकालें, एक कतरन के ऊपर से, एक कतरन के नीचे से, तो इस तरह से आप कतरनों को निकाल कर बना लें। Weave the strips one by one through the cuts in the sheet of paper as shown in figure 3.12c and 3.12d। अब आप देखें कि यह असल में ये बनकर इस तरह का तैयार हो जाएगा। मतलब एक जो पन्ना है उसकी कतरनें आप जुड़ी रहने देंगे, दूसरे की कतरनों को अलग-अलग करके उसके बीच में से निकाल देंगे। It shows the pattern after weaving all the strips. तो इस तरह से आपने देखा कि जब आप सारी कतरनों की बुनाई कर देंगे तो आपको uh, जो पैटर्न है, जो कपड़े की तरह का बना हुआ पैटर्न दिख जाएगा। In a similar manner two sets of yarn are woven to make a fabric. इसी तरह से हम लोग जो धागा होता है उसके दो तरीके जो होते हैं, दो हिस्से, दो सेट होते हैं। दो सेट मतलब एक आड़ा और एक तिरछा, एक सीधा और एक लेटा हुआ। तो उनको हम लोग बुनाई करते हैं ताकि हम उससे कपड़ा बना सकें। The yarns are much thinner than our paper strips. जो धागे होते हैं वो हमारी जो ये कतरने हैं इनसे कहीं ज़्यादा पतले होते हैं। And of course weaving of fabric is done on looms. जिस तरह से ये फिगर तीन पॉइंट तेरह में हमको दिखाया गया है लूम, इसको हिंदी में खड्डी भी कहा जाता है। तो जो लूम होता है इसमें हम लोग इस तरह से कपड़ा हाथ से बुनाई करते हैं। The looms are either hand operated और पावर ऑपरेटेड। ये जो लूम्स होते हैं या तो ये इनको हाथ से चलाया जाता है या फिर इनको बिजली से भी चलाया जाता है। अब ये हमने पढ़ा वीविंग के बारे में। अब दूसरा तरीका है निटिंग। निटिंग का मतलब है बुनाई करना।
Have you noticed how sweaters are knitted? क्या आपने कभी ये ध्यान दिया है कि जो स्वेटर्स है वो कैसे बुने जाते हैं? In knitting a single yarn is used to make a piece of fabric. अब जो वीविंग हमने पढ़ा उस पर दो सेट होते हैं, एक धागा सीधा डाला जाता है और एक आड़ा डाला जाता है, लेकिन बुनाई में ऐसा नहीं होता, निटिंग में ऐसा नहीं होता। निटिंग में एक सिंगल धागा होता है जिसको हम लोग अलग-अलग तरीके से सिलाइयों पे डालकर बुनते हैं और उससे हम लोग एक कपड़े का टुकड़ा तैयार करते हैं। Have you ever pulled the yarn from the torn pair of socks? क्या आपने कभी अपनी जुराबों, फटी जुराबों में से एक धागा खींचा है? What happens? आपने देखा है क्या हुआ? A single yarn gets pulled out continuously as the fabric gets unraveled. मतलब जब आप धागे को खींचते जाते हैं तो वो धागा लंबा लंबा आता जाता है और जो वो कपड़ा बुना हुआ है वो बिखर जाता है। Socks and many other cloth items are made of knitted fabrics. जुराबे और कितने ही कपड़ों के ऐसी आइटम्स हैं जो कि निटेड फैब्रिक मतलब सिंगल धागे की बुनाई से बनाई जाती हैं। Knitting is done by hand और ऑन मशीन्स। जो निटिंग है ये या तो हम लोग हाथों से करते हैं जैसे सिलाइयों में फिगर तीन पॉइंट चौदह में दिखाया गया है, या फिर हम इसको फैक्ट्रीज में भी करते हैं मशीनों पे। अब आगे आइए, weaving and knitting are used for making different kinds of fabric. मतलब ये जो बुनाई है और वीविंग है इनको हम लोग अलग-अलग तरह का कपड़ा बनाने में, अलग-अलग तरह का कपड़ा तैयार करने में प्रयोग में लाते हैं। These fabrics are used for variety of clothing items. और जो यहाँ से कपड़ा तैयार होता है उसको हम अलग-अलग तरह के अपने क्लॉथ्स, अपने अलग-अलग तरह के कपड़े बनाने में प्रयोग करते हैं। हिस्ट्री ऑफ क्लोथिंग मटेरियल। अब थोड़ा सा हम इतिहास के बारे में सोचते हैं कि हमने कपड़ा कैसे बनाया। Have you ever wondered what materials people used in ancient times for clothes? क्या आपने कभी ये सोचा है कि पुराने ज़माने में लोग कपड़ा बनाने के लिए क्या-क्या प्रयोग में लाते थे? It appears that in those times, ऐसा लगता है कि उस ज़माने में people used to bark and big bark and big leaves of trees और animal skins and furs to cover themselves. इसका मतलब है कि ऐसा लगता है कि पुराने ज़माने में लोग जो हैं पुराने जो बड़े-बड़े पत्ते होते थे या फिर जो बड़े-बड़े टहने होते थे उनको छील कर उनसे पतले-पतले रेशे निकाल कर इस तरह की चीज़ों को या फिर मरे हुए जानवरों की जो खाल होती थी या जो उनकी फर होती थी उसको वो निकाल कर अपना शरीर ढका करते थे। After people began to settle in agricultural communities, जिस तरह से लोगों ने बाद में जो खेती बाड़ी करने वाली समूह में रहना शुरू किया। They learn to weave twigs, उन्होंने लकड़ी की डंडियों, पतली पतली जो टहनियाँ हैं उनको बुनना सीखा। एंड ग्रास इनटू मैट्स, और घास को भी उन्होंने मैट्स मतलब चटाइयाँ बनानी सीखी। एंड बास्केट्स, और उससे उन्होंने टोकरियाँ भी बनानी सीखी। मतलब जो पतली लंबी डंडियाँ होती थी उनसे टोकरियाँ बनाते थे, और जो ग्रास होती थी, घास होती थी, उससे वो आ, उससे वो लोग जो घास होती थी उससे वो बैठने की चटाइयाँ बिनने लगे। वाइन्स, एनिमल फ्लीस और hair were twisted together into long strands. इसके अलावा जो जानवरों की खाल होती थी, बाल होते थे, इन सब चीज़ों को वो लंबे लंबे रेशे बना लेते थे। और उस these these were woven into fabrics, और इसके बाद इनको इनकी बुनाई करके वो लोग कपड़ा बुनाते थे। The early Indians wore fabric made out of cotton that grew into the regions near the river Ganga. पुराने ज़माने में जो हमारे भारतीय थे वो लोग गंगा नदी के किनारे, गंगा नदी के आसपास जो उपजाऊ धरती होती थी वहाँ पे उन वो लोग कॉटन के प्लांट्स उगाते थे और उसमें से जो कॉटन निकलती थी उसको वो चरखे पे काट कर अपने लिए कपड़ा बनाया करते थे। Flax is also a plant that gives natural fibre. इसी तरह से फ्लैक्स भी एक ऐसा पौधा है जो कुदरती रूप में रेशे देता है। इन एंशियंट इजिप्ट, पुराने मिस्र में cotton as well as flax were cultivated near the river Nile. पुराने मिस्र देश में, मिस्र देश वो जहाँ पिरामिड पाए जाते हैं, तो वहाँ पे जो कॉटन है और फ्लैक्स है ये सब नील नदी के किनारे पे उगाए जाते थे। And were used for making fabrics, और तब उन्हें कपड़ा बनाने के लिए प्रयोग में लाया जाता था। In those days stitching was not known. पूरा उस समय में लोगों को कपड़ों की स्टिचिंग मतलब उनकी सिलाई करना नहीं आता था। People simply draped the fabrics around different parts of their body, मतलब वो अपने बॉडी के अलग अलग पार्ट्स पे सिंपली जो कपड़ा था उसको लपेट लेते थे। Many different ways of draping fabrics were used. तो उस ज़माने में कपड़े को अलग अलग तरीके से लपेटने के कई तरीके अपनाए जाते थे। With the invention of sewing needle, people started stitching the fabrics to make cloth. अब जैसे ही उसके बाद जो हमारी सुई है, जो हमारी बिनने वाली सुई है, जब उसकी खोज हुई तो उसके बाद लोगों ने अपने जो कपड़ा था उसको सिलकर अपने पहनने लायक कपड़े बनाने शुरू किए। Stitching clothes have gone through many variation since this invention. और सुई की खोज के बाद कपड़ों को सिलाई करने की जो कला है, इसने बहुत सारे तरीकों में, बहुत सारे तरीकों से होकर वो आज की स्थिति में पहुँची है। But is it not amazing that even today sari, dhoti, lungi और turban is used as an unstitched piece of fabric. पर क्या आप कभी ये सब देखकर हैरान नहीं होते कि आज भी जो साड़ी है, धोती है, लुंगी मतलब जो नीचे लोअर बॉडी पे हम लोग एक कपड़ा बांधते हैं, और टर्बन, टर्बन मतलब पगड़ी जो हम सिर पे बांधते हैं, वो आज भी एक अनस्टिच्ड कपड़े के तौर पे ही प्रयोग में लाई जाती है। Just as there is a variety in the food eaten all over the country, a large variety exists also in fabrics and clothing items. तो जिस तरह से हमारे देश में जो कपड़े हैं, जिस तरह से हमारे देश में तरह तरह का खाना अलग अलग जगह पे अलग तरह का खाना खाया जाता है, उसी तरह से हमारे देश में अलग अलग तरह के कपड़े अलग अलग जगह पे पहने जाते हैं। तो इन सब, इस पूरे चैप्टर में हमने सीखा कॉटन वूल क्या है, फैब्रिक क्या है, फाइबर क्या है, नीटिंग किसे कहते हैं, स्पिनिंग किसे कहते हैं, वीविंग किसे कहते हैं और यार्न क्या होता है। आई होप आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया। अगर आपको कहीं कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके पूछें, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पहले से ही मिल जाए। आई होप आप लर्न करते रहेंगे और सीखते रहेंगे। Keep enjoying. Thank you.